दोस्तों, दिल्ली विकास प्राधिकरण यानी डीडीए में जो है भर्ती निकाली गई है एमटीएस के पोस्ट पे, मल्टीटास्किंग स्टाफ एंड ड्राइवर के पोस्ट पे। अगर आप 10वीं पास है तो आप इस दोनों वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका जो है ना आवेदन स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन शुरू हो चुका है। अभी मैं आपको ऑनलाइन का भी प्रोसेस बताऊंगा, लेकिन ये भर्ती जो है आउटसोर्स के माध्यम से, जिस प्रकार से अपने बिहार में बेल्ट्रॉन के माध्यम से वैकेंसी होती है ना, उसी तरह से एक कंपनी है BECIL. जी हाँ दोस्तों, ब्रॉडकास्ट इंजीनियरिंग कंसल्टिंग सर्विस ये प्रोवाइड करती है। ये देखिए भारत सरकार की एक कंपनी है। देखिए government of India enterprise under ministry of information and broadcasting, a mini Ratna company, यानी जो है भारत सरकार की ये BECIL कंपनी है जो क्या करती है, कंसल्टिंग सर्विस को प्रोवाइड करती है और बड़े बड़े विभागों में जो है आउटसोर्सिंग के माध्यम से मेन पावर को भी ये प्रोवाइड करती है। तो इसी के अंतर्गत जो है वैकेंसी निकाली गई। आप देखेंगे इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे यहाँ लिखा हुआ है कि एडवर्टाइजमेंट नंबर 445, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है इनका, notification number. Application are invited for recruitment of man power purely on contract basis for deployment in office of Delhi development authority, यानी डीडीए जो है आपका development authority, Delhi development authority में जो है इनके ऑफिसेज में जो है वैकेंसी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे मेन पावर के लिए आवश्यकता है। और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने का वो है 3 अप्रैल 2024। तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं तो। इसके अलावा देखेंगे, देखिए एक और वैकेंसी यहाँ पे चल रही है all India institute of Ayurveda में, देख रहे हैं ना, ये भी वैकेंसी आपको जो है इसी तरह से चल रही है। तो इस तरह से वैकेंसी इनके निकलते रहती है। Result ऑफ वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट, इसका Result ही आया है चार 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 थ्री जीरो एडवर्टाइजमेंट का। इस तरह से आप देखेंगे तो और भी इस तरह से Result इनका देखिए आया हुआ है। एक और वैकेंसी है नेशनल बोर्ड ऑफ, देख रहे ना, एनबीए में। तो ये आपको जो है वैकेंसी हमेशा जो है निकालते रहते हैं। ये सारे के सारे वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। एम्स में वैकेंसी यहाँ पे चल रही है। तो आइए जान लेते हैं इस भर्ती के बारे में कि आ, क्या है, कैसे है और कौन लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, इसकी संपूर्ण जानकारी। देखिए ये जो इसका नोटिफिकेशन है, आप यहाँ देखेंगे इसके बारे में यहाँ पे सारी जानकारी दे दिया गया। वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट नंबर 445, आप फॉर्म भरेंगे तो ये अपना एडवर्टाइजमेंट नंबर याद रखेंगे, क्योंकि वैकेंसी का जब Result आएगा ये सब जो होगा वो सब एडवर्टाइजमेंट नंबर के थ्रू ही जारी हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपका जो है एमटीएस के 64 पद हैं और मैट्रिक पास होना चाहिए, 1845 वर्ष की उम्र होना चाहिए। आपका उम्र जो है 1/1/2024 को गणना किया जाएगा, इसके बीच होना चाहिए। आपकी सैलरी होगा 21,215 रुपया। कार ड्राइवर्स के 2 पद हैं, इसमें भी टेंथ पास होनी चाहिए और यहाँ पे आपके ड्राइविंग एक्सपीरियंस 8 साल का बोला गया है, अच्छा नॉलेज होना चाहिए ट्रैफिक रोड वगैरह का। और यहाँ पे जो है आपको जीपीएस ऐप्स ऑपरेशन वगैरह भी चलाना आना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। इसमें भी आपको बोला गया है कि आपका उम्र 63 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मिनिमम जब आपका सैलरी होगा, जो दिल्ली गवर्नमेंट का स्किल्ड कैटेगरी का जो सैलरी होता है वही आपका सैलरी यहाँ पे मिलने वाला है। तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी तीस हज़ार प्लस यहाँ पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना ड्राइवर की सैलरी दिल्ली में अच्छी खासी होती है। अब हालांकि गवर्नमेंट विभाग है तो सैलरी अच्छी मिलेगी। अब देखिए यहाँ पे जो पद हैं एमटीएस वाला, इसमें आप फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे चौंसठ पद है, इसमें दो पद हैं। तो ये जो है टॉप वैकेंसी है, आप इसके लिए आवेदन करिए। सिर्फ मैट्रिक पास। प्रीफरेंस उनको मिलेगा जिनके पास एक्सपीरियंस है पहले से एमटीएस के पद पे। अगर ये एक्सपीरियंस नहीं भी है ना, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, आप फॉर्म भर सकते हैं सिर्फ मैट्रिक पास पे। अब ये देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि आपका जो सिलेक्शन होगा, selection will be made as a per prescribed norms, जो भी इनका नॉर्म्स है उसके अकॉर्डिंग होगा। और यहाँ बोला गया कि preference will be given to local candidates, मतलब जो दिल्ली के लोकल कैंडिडेट्स हैं उनको ज़्यादा जो है प्रीफरेंस मिलेगा, who are already working in the same या सिमिलर डिपार्टमेंट। अगर जो ऑलरेडी पहले से यहाँ काम कर रहे हैं उनको ज़्यादा प्रीफरेंस मिलेगा। No T A D A will be paid, कोई टी ए डी ए वगैरह पैड नहीं होगा। और यहाँ पे आपको ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म को भरना है। अभी मैं बताऊंगा एप्लीकेशन फ़ी वगैरह क्या लगता है। अब देखिए इसको बताया गया कि इस वेबसाइट से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, यहाँ कैरियर्स का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से आप जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करके ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई करेंगे। उसके बाद से अपनी सारी जानकारी, एज, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, ये सब आप भरेंगे और फॉर्म को सबमिट कर देंगे। इसके बाद से आपको जो है बताया गया कि candidates will be informed via email. जो आप ईमेल देंगे फॉर्म भरते समय उस पर आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, जो स्किल टेस्ट, इंटरव्यू या इंटरेक्शन का जो भी चीज़ें होगी या एग्जाम्स वगैरह के बारे में, वो आपको जो है यहाँ पे ईमेल के माध्यम से, मोबाइल एसएमएस के माध्यम से आपको जो है सारी जानकारी दे दिया जाएगा। यहाँ बोला गया कि candidates must review application form carefully before final submit. Submit करने से पहले आपको जो है अच्छे से जो है सभी एप्लीकेशन को वेरीफाई कर लेना है कि हाँ आपने सारा जानकारी जो है सही से दिया हुआ है कि नहीं है। Only short listed candidates as a per above eligibility criteria will be called for skill test. मतलब ये बोल रहे हैं कि जो भी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स होंगे उन्हीं को जो है स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस जो होता है इनका, हो सकता है कि आपका डायरेक्टली स्किल टेस्ट पे रख लें या इंटरेक्शन में इंटरव्यू के बेसिस पे रख लें। रिटन एग्जाम रेयर में हो सकता है, मतलब दो परसेंट चांस है कि आपका रिटन एग्जाम के बेस पे सिलेक्शन हो, वरना जो है ये इंटरव्यू के बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन यहाँ पे होता है। So please mention your complete education qualification. अब जैसे मान लीजिए हमारे पास पचास रिज्यूम आया, हम कोई जॉब निकाले हुए हैं, मान लीजिए हम भी जो है एक एलडीसी के पोस्ट पे हमने क्या किया, एक वैकेंसी निकाला, हम DS HELPING FOREVER में मान के चलते हैं। तो हम देखेंगे मान लीजिए जितने भी एप्लीकेशन आएंगे, मान लीजिए सौ एप्लीकेशन आए हमारे पास, तो हम देखेंगे इसमें से सबसे बेस्ट क्वालिफिकेशन किसके पास है, एक्सपीरियंस किसके पास है, समझ रहे हैं ना, कहाँ लोकल लेसन क्या है उसका, सब चीज़ हम देखेंगे। उसके बाद इसमें से हम जो है मान लीजिए तीस लोगों को क्या किए, कॉल किए। किस लिए कॉल किए, तो इंटरव्यू के लिए कॉल किए कि आइए मेरा इंटरव्यू दीजिए, आपका सिलेक्शन हो गया, आप शॉर्ट लिस्ट हो गए हैं। तो ऐसे इसी तरह से यहाँ पे भी इन्होंने किया, बताया हुआ ये जानकारी को। अब यहाँ पे बोला गया कि जब भी आप फॉर्म भर देंगे उसका प्रिंट आउट अपने पास जरूर रखेंगे, आगे ये लोग मांगते हैं। अब यहाँ पे कोई भी टेक्निकल हेल्प चाहिए तो आप इस पर मेल कर सकते हैं, इनका कॉल नंबर है, इस पर बात भी आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने नीचे में जानकारी बताया हुआ कि कैसे आपको फॉर्म को भरना होता है। तो देखिए इस वेबसाइट से भी या इस वेबसाइट से भी आप फॉर्म को भरेंगे। फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे देखिए एडवर्टाइजमेंट वगैरह, इंटर बेसिक डिटेल्स, Qualification, scan photo, signature, birth certificate, caste certificate, ये सब आपको देना होगा। प्रीव्यू करना होगा या मॉडिफाई करना होगा, फिर आपको फ़ी जमा करना होगा। फ़ी क्या लगता है यहाँ पे देख लीजिए, जनरल के लिए आपका लगता है फ़ी फाइव आठ सौ पचासी रुपया, इतना extra for every additional post applied. अगर इससे ज़्यादा पोस्ट के फॉर्म भरेंगे तो इतना रुपया आपको और प्लस होते चला जाएगा। सिर्फ एक पद के लिए भरेंगे तो जनरल से है तो आठ सौ पचासी, ओबीसी का आठ सौ पचासी, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ इकतीस, एक्स सर्विस मैन के लिए आठ सौ पचासी, वुमेन के लिए आठ सौ पचासी, और यहाँ देखेंगे आपको बताया गया ई डब्ल्यू एस और पी एच के लिए पाँच सौ इकतीस रुपये आपको जहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी देना होगा। तो ये आपका एप्लीकेशन फ़ी का इनका जो है चार्ज रहता है। और यहाँ पे आप देखेंगे ये आप नेट Banking पेमेंट गेटवे के थ्रू जो है आप यहाँ पे जमा करेंगे। और यहाँ लिखा हुआ है कि bank and payment gateway charge on the above amount will be borne by the applicant. तो आपको पेमेंट गेटवे चार्ज भी लग सकता है, कुछ एक परसेंट दो परसेंट जो लगता है, तो वो सब भी आप जोड़ लीजिएगा। अब समझते हैं कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, थोड़ा सा जानकारी समझते हैं। तो हम आपको ले चलते हैं BECIL डॉट कॉम की वेबसाइट पे ही, और जहाँ से आपको फॉर्म को भरना होगा। अब यहाँ देखेंगे आपको कैरियर्स का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप देखेंगे रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ देखिए ऑनलाइन, देख रहे हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म ऑनलाइन, ऑफलाइन वाले ऑनलाइन, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे आपको जो है इस तरह से न्यू रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन आएगा, आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन का फॉर्म इस प्रकार से खुल जाएगा। आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे चुनाव कर लेना है। तो देखिए यहाँ एडवर्टाइजमेंट नंबर जो चल रही है अभी प्रेजेंट में वो सब आपका शो करेगा। तो अगर आप एमटीएस के लिए फॉर्म भरेंगे तो मैंने आपको बताया ना एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या है। तो देखिए इस वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या है, तो फोर फोर फाइव है। तो आप क्या करेंगे, एडवर्टाइजमेंट नंबर फोर फोर फाइव, वो पूछ रहा है किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से फोर फोर फाइव वाला एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या करेंगे, चूज कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है how many post want to apply, कितने पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एक या दो के लिए, क्योंकि वहाँ दो वैकेंसी थी। अब एडवर्टाइज बाई यहाँ ऑटोमेटिक आ जाएगा। पोस्ट अप्लाइड फॉर, किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, देखिए एमटीएस आ रहा है, स्टाफ का ये आप चुनाव कर लेंगे। फिर अपना फुल नेम, फिर यहाँ पे फादर्स नेम, फिर यहाँ date of birth, email ID, mobile number, alternative mobile number दीजिए वरना छोड़ सकते हैं, आधार नंबर, एम्प्लॉय पहले से आप हैं तो उसका इंश्योरेंस नंबर वगैरह दे सकते हैं, पहले से एम्प्लॉय हैं उनके लिए। फिर यहाँ पे आपको पेन नंबर, कैटेगरी बताना है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी जो भी है। अब यहाँ पे ऑटोमेटिक फ़ी भी आ जाएगा जो भी आप कैटेगरी चूज करेंगे। नेशनलिटी, रिलीजन लिखेंगे, हिंदू मुस्लिम क्या है, जेंडर बताएंगे, मैरिड है कि क्या है, अनमैरिड है। इसकी वजह से आपको अपना जो है करंट एड्रेस भरना है या परमानेंट एड्रेस भरना है। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद से आपको जो है क्वालिफिकेशन की जानकारी भरना होगा, फिर फोटो सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तो इस तरह से आप जो है प्रॉपर अच्छे से अपने जो है फॉर्म को फिलअप करेंगे। फॉर्म फिलअप कर देने के बाद से फ्रेंड्स आपको यूजर आईडी वगैरह पता चल जाता है। फिर आपको लास्ट में पेमेंट जमा करना होता है। पेमेंट जमा कर देंगे, उसके बाद से आपका जो है फॉर्म फाइनल कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे इन्होंने बताया हाउ टू अप्लाई, आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद से यहाँ पे एग्जिस्टिंग यूजर अगर आप हैं, पहले से यूजर यहाँ बना लिए हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं, तो आप लॉगिन भी कर सकते हैं। तो लॉगिन आईडी आपको प्रोवाइड होता है जब आप फॉर्म भर देंगे तो यूजर आईडी पासवर्ड लिख के सबमिट करके लॉगिन करके भी अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं आवेदन फॉर्म को।
तो ये सारे जो है प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपका जो है यहाँ पे जानकारी समझ में आएगा इस भर्ती के बारे में। अगर आप एलिजिबल हैं, अगर आप चाह रहे हैं इस भर्ती के लिए फॉर्म भरना तो फॉर्म भर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या BECIL डॉट कॉम की वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे आपको वैकेंसीज़ का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे वहाँ से आप जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।